देखिए ये <clears throat> क्वेश्चन नंबर है बारहवां, आरडी का सेवनटीन क्वेश्चन है। A plus A R plus A R square up to A R to power n minus one is equal to A R to power n minus one upon R minus one. देखने से कुछ लग रहा होगा ये है क्या, ये जीपी का एन टर्म का सम का फार्मूला लिखा हुआ है, ठीक है। तो वही तरीका स्टेप वन। अब हम कोई स्टेटमेंट में लैंग्वेज नहीं लिखेंगे ना, सबका एक ही है। For n is equal to one, तो एल एच एस की वैल्यू क्या आएगी, एल एच एस की वैल्यू ए आएगी। वन बोले तो पहला स्टेप। आर एच एस की वैल्यू क्या आएगी, एन को वन रखो तो आएगा A R to power one minus one upon R minus one, this is cancel out, it is also equal to K A, so L H S is equal to R H S. क्या शो हुआ कि this statement is true for n is equal to one, ठीक है, लिख लेंगे, लैंग्वेज नहीं लिख रहे हैं। स्टेप टू में क्या करेंगे कि let this statement is true for n is equal to K. हमने एन इज इक्वल टू के के लिए इसको सही मान लिया है, ठीक है। एन को के रखो तो एन को के मतलब के स्टेप, तो क्या आएगा, ए आएगा प्लस ए आर आएगा प्लस ए आर स्क्वायर आएगा plus A R to power K minus one आएगा is equal to A R to power K minus one upon R minus one. ये आपका इक्वेशन नंबर टू आया। ये हम सही मान रहे हैं, इसको हमें सही प्रूफ नहीं करना है, मतलब नहीं करना मतलब नहीं गलत है। स्टेप थ्री में क्या करेंगे, for n is equal to K plus one, तो इसका एल एच एस ले लेते हैं, taking L H S of equation one, taking L H S of equation one. जैसा हम बार बार कहते हैं कि कुछ टीचर दोनों साइड लेके चलते हैं और एन को के प्लस वन लिख देते हैं, तो वे भी सही है, वो दोनों साइड लिखते हैं, एल एच एस सॉल्व करते हैं और अपने आप L H S R H S equal हो जाता है। हम एल एच एस लेते हैं, सॉल्व करते हैं और आर एच एस अपने आप रिजल्ट आ जाता है। तो देखिए जब एल एच एस लिखोगे तो आएगा A plus A R, last में क्या आएगा, जब आप एन को के प्लस वन लिखोगे तो ए आर टू पावर के आएगा ना, और इसके पहले क्या आएगा, A R to power K minus one आएगा। अब जरा देखिए क्वेश्चन नंबर टू का यूज़ करिए, यहाँ से लेकर के यहाँ तक सेम वैल्यू आ रही नहीं आ रही है, इसकी जगह क्या ले सकते हैं, ये ले सकते हैं ना, रख दो उठा करके। Using equation two, using equation two, two का इस्तेमाल कैसे करेंगे, इसकी जगह क्या लिखेंगे, A R to power K minus one upon R minus one plus A R to power K. अब देखो इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है, लेकिन हमें लाना क्या चाहिए, एक्चुअली में n को k प्लस वन लिखना है, तो सिंपल सी बात, अगर n को k प्लस वन लिखेंगे तो आएगा a r to power k plus, यहाँ पर k प्लस वन आ जाना चाहिए बस, और रिजल्ट सेम रहेगा, n की जगह k प्लस वन आ जाना चाहिए, ठीक है। जरा इसको सॉल्व किया जाए, कैलकुलेशन जैसे मैथमेटिक्स का होता है सिंपल करेंगे, अपने आप आ जाना होगा, आएगा, नहीं आना होगा तो पता नहीं। देखो हमने इसमें ले लिया एलसीएम कितना, आर माइनस वन, तो यहाँ तो लिखा है a r to power k minus one और plus a r to power k, और इसके साथ मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा, आर माइनस वन, है ना। अब देखो ध्यान से, हम पूरे से ए कॉमन ले लेते हैं, ले लिया, और ब्रैकेट को खोल देते हैं। तो ब्रैकेट खोलो तो क्या आएगा, यहाँ पर आएगा r to power k minus one, और ये आर टू पावर के अंदर जाएगा तो बच जाएगा r to power k plus one minus r to power k. ये कट गया और अपान में जो लिखा हो तो लिखा ही रहेगा। तो ऊपर क्या आएगा, a r to power k plus one minus one upon r minus one. देखो यही राइट हैंड साइड आना चाहिए। तो आप क्या लिखेंगे कि this statement is true for n is equal to k plus one also, so it is true for all the values of n. ठीक है।